एलो फ्रेंच कैसे हो आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो फ्रेंच आज हम आपके लिए लेकर आए हाए है मिल्क पोडर को अच्छी रेस्पे इसे ओन करेंगे, वन स्पून डालेंगे इसमें घी, तो देखिए हमारा घी थीरे-थीरे मेल्ट हो रहा है, हम इसे थोड़ा हाई फ्लेम पर कर देते हैं, और फ्रेंट्स अब मिसमें डालेंगे अपना मिल्क, यह मैंने एक ग्लास दूद लिया हुआ है, तो देखिए हमारा खी भी मैल्ट होचका है, और हमारा दूद भी बोई रहने वाला है, तो अब हम इसमें डालेंगे अपना मिल्क पोडर, मैंने यह बड़ा बावल मिल्क पोडर लिया हुआ है, यह मैं अपने दूद में डाल देती हूँ, अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, तो आपको इसे इहलाना बिर्दूल बंद नहीं करना है अगर आप इहलाओगे नहीं तो आपकी मिठाए बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी और हमारा जो मिल्क पॉडर और दूध हो नीचे की तरफ लग जाएगा और अब हम इसमें डालेंगी वन स्पून घी और अगर आप इसमें घी कम डालेंगी तो इनीचे की तरफ लगेगा दुरूर आप इसमें घी का थोड़ा सा जादा इस्तिमाल करें तो देखें आप खुद बहुत देख सकते हैं कि हमारी कड़ाई से भी अभी छुटने लगा है अगर इसमें घी काफी होगा तो यह बहुत ही जब दीवन करता है यह हो जाता हो नीचे चिपकता भी बहुत कम है मेरी वीडियो पर कमेंट आई थे कि हमारा नीचे की तरफ चिपक रहा है तो उसका रिजन यहीं था कि आपनी घी इसमें काफी कम यूज किया था तो मैं आप से रिक्वेस्ट करूँगे आप इसमें घी थोड़ा सा ज़्यादा डालें तो अब मैं इसमें से हाफ निकाल लूँगी और अपनी उसी बाल में निकाल लूँगी जिसमें मैंने मिल्क पोडर रखा था तो देखे यह मैंने इतना निकाल लिया है और तो इसमें अब बचा हुआ है उसमें हम थोड़ा सा फूड कर मिलाएंगे तो देखे यह मैंने थ यह थोड़ा से बचा गुवा है वह भी में डाल देती हुं। इसे थोड़ा सा रेड करने के लिए मैं थोड़ा सा अडाल देखी हूं अगर इसमें आप रेड कलर डालेंगे तो काफी दिखने भी आपकी मिठाई काफी अच्छी दिखेगी और खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट लगेगी क्योंकि कलर फुबा कुछ खासा कुछ खासा से नहीं होता है मारे मिठाई पे सिर्फ यह है कलर अच्छा दिखने के लि अब हमारा यह वेश्ट बनकर तेयार हुचका है अब हम इसके खोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो देखिए आप देख सकते हैं एक तरफ मैंने और इंसकलर का डो बना लिया है और एक तरफ फाइट कलर का डो है तो अब मैं इसके छोट-छोट बनाका रखती है अब नमबर आता है यह जो मैंने रेडिकलर का अपना डो बना रखा है अब हम उसके बनाएंगे तो फ्रेंट उसे हम पहले रोटी के आकार्मी बढ़ा लेती है थोड़ा फिर से चारो तरफ से थोड़ा थोड़ा सा दबा कर इसके इस परकार से गोला बना चित्फित करular को हड़ेंगे उसे छपी और अब अपने हथों को चिकना कर रहत गी और अपने लड़ू को भी अच्छी से चिकना करेंगे फिर चितने दिखने में अच्छी रिखेंगे बहुत ही यम्मी बहुत ही टायस्ट बने वालें हैं तो देकार याम ने पना यह यह तयार कर लूँगी हमने एक करकी यह चार लड़ु तयार कर लिए हैं तो देखिये फ्रेंट्स मेli यह पांच लड़ु बहुत ही बढ़्याब बनाकर तयार कर लिए हैं तो इसकी थोड़ी गानेस के लिए मैं इसके ऊपर फोड़ा पिस्ता लगा देती हूँ तो देखी फ्रेंड्स आपको एक लड़ू इनमें से कटकर के दिखाती हूँ कि हमारा लड़ू किस तरह है और कैसा बना हुआ है अंदर से देखे फ्रेंड्स इसका टेक्श्र कितना बड़या हूँ आप देख सकते हूँ तो देखे फ्रेंड्स आप देख सकते है हमारे लड़ू कितने बढ़या और कितने अच्छे बने हुए हैं तो फ्रेंस अगर आपको हमारी ये रेस्पी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और फ्रेंस नोटिफिकेशन बेल जरू दबाए ताकि आपको हमारी नए वीडियो का लिक मिलता रही तो फ्रेंस अगली एक ऐसी ही नियुरेस्पी साथ फिसे आप से मिलाकात होगी नमशकार